हेलो ब्यूटीफुल सोल्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब मज़े में होंगे। Welcome to my YouTube channel Positive Vibes. और आज हम लोग बात करेंगे angel number 2929 के बारे में। जब भी आपको ये नंबर बहुत ज़्यादा इनकाउंटर हो, आप कहीं पर भी जाओ और इसी नंबर को देखो और बार बार देखो और बहुत ज़्यादा टाइम से आपको ये नंबर दिख रहा है, तो universe आपको क्या मैसेज देना चाहता है, आपके एंजल्स, आपके स्पिरिट गाइड्स आपको किन किन बातों के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं जो बहुत ही जल्द आपकी लाइफ में एंटर होने वाली है, या फिर इस मोमेंट के लिए आपको इस गाइडेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि ये आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। तो चलिए बात कर लेते हैं उन सभी मैसेजेस के बारे में जो भी इस नंबर के साथ एसोसिएटेड हैं या फिर रिलेट करते हैं। जब भी आपको ये नंबर बहुत ज़्यादा दिखे तो आपको स्पेशली आपके जितने भी एरिया ऑफ हर एस्पेक्ट ऑफ लाइफ है उसमें आपको कहीं ना कहीं एक लव को लेके आने की ज़रूरत है, एक्सेप्टेंस को लेके आने की ज़रूरत है, कंपैशन को लेके आने की ज़रूरत है और दूसरों के साथ कॉपरेट करने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप में शायद ये एबिलिटीज़ हैं, आप में शायद ये टैलेंट्स हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आप शायद फियरफुल इन्वायरमेंट में रहते हो, आप उसको सरफेस पे नहीं लेके आते हो, तो उसको अपनी लाइफ में आने दीजिए, वो आपको ग्रोथ की तरफ लेके जाएगा। अपने हार्ट के साथ, अपने सोल के साथ आप रीअलाइनमेंट में आइए। आपकी लाइफ से लविंग जो रिलेशनशिप्स हैं, शायद आप एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हो कुछ चीज़ों को, आप में कंपैशन की कमी है, तो उन सभी चीज़ों के ऊपर आपको वर्क करने की ज़रूरत है। आपको उन सभी के साथ रीअलाइनमेंट में आने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। डिस्कवर कीजिए कि आपका ट्रू नेचर क्या है, आपका सोल पर्पस क्या है। आपके अंदर शायद बहुत अच्छी, बहुत पावरफुल एनर्जी है और जो आप शायद यूज़ भी कर सकते हो दूसरे और अपने लाइफ के जो एरियाज़ हैं उसकी बेटरमेंट के लिए। तो आप उस पावरफुल एनर्जी को राइट डायरेक्शन में लेके आइए और एक अलाइनमेंट के साथ, एक ब्लेंडिंग के साथ इन सभी चीज़ों के ऊपर वर्क कीजिए। लव, एक्सेप्टेंस, कंपैशन और कॉपरेशन के साथ इन सभी चीज़ों को जब आप अपनी लाइफ में आने देंगे तो आपकी लाइफ में जो एनर्जी है वो राइट डायरेक्शन में फ्लो करना स्टार्ट करेगी, जो आपको आपके सोल पर्पस से मिलाएगी, आपका जो ट्रू नेचर है उसको सरफेस पे लेके आएगी और आप अपनी लाइफ में तो बेटरमेंट की तरफ जाएंगे, आप दूसरों की लाइफ में भी कुछ बेटर थिंग्स करोगे, उनकी लाइफ को भी कहीं ना कहीं बेटरमेंट की तरफ लेके जाओगे।
अपनी इंट्यूशंस को सुनिए, उनको फॉलो करने की कोशिश कीजिए। जब आप अपनी इंट्यूशंस को लिसन करते हो, सुनते हो और अपने आइडियाज़ को फॉलो करते हो तो पूरा universe आपके लिए, आपकी सोल पर्पस की फुलफिलमेंट के लिए हर चीज़ को अरेंज करवाता है, आपकी हेल्प करता है, आपके एंजल्स, आपके स्पिरिट गाइड्स आपके लिए हर वो चीज़ अरेंज करा देती हैं जो आपको उसकी फुलफिलमेंट की तरफ लेके जाती हैं। और आपको ट्रस्ट रखना होगा कि आपको अपनी जो लाइफ है उसमें एक कंफर्टेबल बैलेंस लेके आओगे। अपनी मटेरियलिस्टिक लाइफ है जो आपका, आपकी जो फैमिली लाइफ है या फिर जो आपका स्पिरिचुअल वर्ल्ड है उसमें भी आप बैलेंस लेके आओगे जब अपनी इंट्यूशंस को फॉलो करोगे, जब आप अपने आइडियाज़ को फॉलो करोगे तो उसमें भी आपको बैलेंस लेके आने की ज़रूरत है। तो कहीं ना कहीं टू नाइन टू नाइन आपको एक रीअलाइनमेंट और बैलेंस को ही रिप्रेजेंट करवाता है कि कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में इम्बैलेंस है, आप रीअलाइनमेंट में नहीं हैं, आप अलाइन करने की आपको अपनी लाइफ को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और आपकी तरफ कोई भी अगर अपॉर्चुनिटी आ रही है तो उसको ग्रैब करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि उसमें से बेस्ट निकालने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वो आपको आपकी लाइफ के बहुत इम्पॉर्टेंट ग्रोथ की तरफ लेके जाएगी, एक इम्पॉर्टेंट पर्पस की तरफ लेके जाएगी। और अपने आप को सराउंड कीजिए ऐसे पर्सन्स के साथ, आ, अपना जो इन्वायरमेंट है उसको आ, ऐसे पर्सन्स के साथ फुलफ़िल कीजिए जो आपको पॉजिटिवली सपोर्ट करते हों, जो आपको जेन्युइनली सपोर्ट करते हों, हर टाइम आपको पॉजिटिव एक वाइब्रेशन में लेके जाते हो। आपको अपने आप को भी एक पॉजिटिविटी के साथ जोड़ के रखना होगा, अपने माइंडसेट को पॉजिटिव रखना होगा और हर चीज़ में एक ऑप्टिमिस्टिक लुक को देखना होगा, ताकि जो आपकी लाइफ में इम्बैलेंस की तरफ गया है वो दोबारा से बैलेंस में आ जाए। और अगर आपको लव रिलेशनशिप में दिख रहा है ये नंबर, तो ज़रूरी नहीं है कि लव हम हमेशा बहुत बड़े बड़े वेज के साथ प्रेजेंट करें। कई बार हमारे छोटे छोटे जेस्चर्स भी बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें कर देते हैं, जो हमारी लाइफ में जितने भी रिलेशनशिप्स हैं उनको लॉन्ग टर्म के लिए आगे बढ़ा के ले जाते हैं। तो हमेशा ये मत सोचिए कि अगर आप कुछ बड़ा कर रहे हैं तभी बहुत बड़ा होगा। कई बार कई बार नहीं, हमेशा छोटे छोटे जेस्चर्स भी बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें कर देते हैं। तो उन छोटे छोटे जो चीज़ें हैं उनको भी अप्रिशिएट कीजिए, उनके ऊपर भी वर्क कीजिए। हर जो आपके अंदर नेगेटिव थॉट्स चल रही हैं, जो कोई क्रिटिकल सिचुएशन या कुछ बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी से जो आपको कहीं ना कहीं स्ट्रेस की तरफ लेके जा रहा है, डिप्रेशन की तरफ लेके जा रहा है, तो आपको उसको रिलीज़ करने की ज़रूरत है, क्योंकि उसी की वजह से आपकी लाइफ अलाइनमेंट में नहीं आ पा रही है। और अगर आपको ये नंबर दिख रहा है तो कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा जजमेंटल हो रहे हो। आप जज मत कीजिए दूसरे पर्सन्स को, कभी भी मत जज कीजिए। थोड़ा टाइम लीजिए दूसरे को जज करने से पहले, क्योंकि आपको नहीं पता है वो किस सिचुएशन से गुज़र रहा है, कैसे गुज़र रहा है और क्या उसकी सिचुएशंस हैं। शायद अगर आप भी उसकी जगह होते तो आप भी वही डिसीज़न लेते। तो दूसरों को जज करना बहुत आसान होता है, लेकिन अगर वही जजमेंट हमारे ऊपर आए तो हम उसे बहुत नेगेटिविटी के साथ लेते हैं। तो आपको नहीं पता होता कि हर पर्सन की स्टोरी क्या है, जिससे भी आप मिल रहे हो उसको पहले अच्छी तरह से ऑब्ज़र्व कीजिए, उसको जज मत कीजिए, उसकी सिचुएशन को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिए और जिससे भी आप मिले उनको काइंड वे के साथ और जैसे एक डिग्निटी के साथ हर पर्सन को मिलने की कोशिश कीजिए और स्पेशली उस पर्सन को तो डेफिनेटली बहुत काइंड वे के साथ मिलिए, बहुत डिग्निटी के साथ मिलिए जो आपको उसी वे के साथ मिल रहा है। और कोशिश कीजिए कि आप उसकी सिचुएशन को अंडरस्टैंड करें, जज मत करें। और बहुत ही जल्दी आपके लाइफ में कुछ साइकिल्स एंडिंग की तरफ जाएंगे। अगर आपको ये नंबर दिख रहा है तो आपको स्ट्रेस में जाने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एंडिंग्स हमेशा न्यू बिगिनिंग की तरफ लेके जाती हैं और हमेशा आपको एक न्यू सिचुएशंस की तरफ लेके जाती हैं जो आपको लाइफ के बहुत अच्छे अच्छे एक्सपीरियंसेस करवाती हैं। अगर बुरे भी होते हैं तो उससे भी हमको लेसन्स लर्न करने चाहिए और वो हमें हमेशा जो भी बुरी सिचुएशंस भी होती है, जब पेनफुल सिचुएशंस भी होती हैं, वो भी कहीं ना कहीं हमें लेसन्स लर्न करवाने के लिए आती हैं जो हमें नेक्स्ट जो भी अगर सिचुएशन आएगी उसमें हमें अप्लाई करने होते हैं। तो लाइफ को क्यूरियोसिटी के साथ जब आप जीना स्टार्ट करोगे तो आपको लाइफ में पॉजिटिविटी ज़्यादा और नेगेटिविटी कम अपने आप दिखना स्टार्ट हो जाएगी। अपने हर इमोशन को आप हैंडल करना सीख जाओगे अपने डिवाइन पावर की मदद से। और आपको अपने इमोशंस को भी हैंडल करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर आपको angel number two nine two nine दिख रहा है, आप शायद बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बर्स्ट आउट हो रहे हो, बहुत ज़्यादा लाउड हो रहे हो और आप समझ नहीं पाते हो, सिचुएशंस को देख नहीं पाते हो, लेकिन बोल देते हो, जिसकी वजह से आपके वर्ड्स की वजह से बहुत ज़्यादा लोग जो आपके सराउंडिंग्स में हैं वो हर्ट हो जाते हैं। तो बोलने से पहले सोचिए और देखिए कि दूसरे पर्सन के ऊपर उसका नेगेटिव इम्पैक्ट ना पड़े और स्पेशली वो हर्ट ना हो। तो जो भी आप बोलते हैं उसके ऊपर आपको बहुत ज़्यादा वर्क करने की ज़रूरत है और सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि शायद आप अपने लव्ड वंस को भी हर्ट कर देते हो। तो आप अपने इमोशंस को कंट्रोल कीजिए, अपने एंगर को शायद और अपनी थिंकिंग प्रोसेस के ऊपर वर्क कीजिए ताकि आप अपने जो सराउंडिंग्स, आपके जो लव्ड वंस हैं उनको हर्ट ना करें। तो जब भी आपको ये नंबर दिखे तो आपकी लाइफ थोड़ी सी इम्बैलेंस है, आपको बैलेंस में लेके आने की ज़रूरत है। कुछ चीज़ें लव, एक्सेप्टेंस, कंपैशन और कॉपरेट के साथ ब्लेंड करने की ज़रूरत है अपने आइडियाज़ को और अपनी लाइफ को दोबारा से इन सभी एक्सप्रेशन के साथ रीअलाइनमेंट में लेके आने की ज़रूरत है। अपने इंट्यूशंस को फॉलो कीजिए, अपने आइडियाज़ को फॉलो कीजिए और एक बैलेंस लेके आइए अपनी मटेरियलिस्टिक लाइफ में और स्पिरिचुअलिटी में। हर अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने की कोशिश कीजिए जो भी आपकी तरफ आ रही है और हमेशा अपने आप को सराउंडिंग करने की कोशिश कीजिए पॉजिटिव पर्सनस के साथ। अगर नेगेटिविटी है तो उसे इग्नोर करने की कोशिश कीजिए और हर सिचुएशन को एक ऑप्टिमिस्टिक व्यू के साथ देखना स्टार्ट कीजिए। लव हमेशा बड़े बड़े वेज के साथ रिप्रेजेंट नहीं किया जाता, छोटे छोटे जेस्चर्स के साथ भी आप लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से उसे आगे बढ़ा सकते हैं एक स्टेबिलिटी के साथ। और हर नेगेटिव सिचुएशन को रिलीज़ कीजिए अपने माइंड से और अपनी जजमेंट को थोड़ा सा कम कीजिए, दूसरे की सिचुएशन को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिए। और हर पर्सन जो आपके साथ बहुत अच्छे से बिहेव करता है, आप भी कोशिश कीजिए कि आप भी उसके साथ उतने ही अच्छे से बिहेव कीजिए। और कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में शायद एंडिंग की तरफ जाने वाली हैं, तो उसके लिए अपने आप को स्ट्रेस में मत लेके जाइए, टेंशन में मत लेके जाइए, क्योंकि बहुत जल्दी बहुत अच्छी अच्छी नई नई अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास आने वाली हैं। अपने इमोशंस को हैंडल करने की कोशिश कीजिए, अपने एंगर के ऊपर थोड़ा सा वर्क कीजिए और अपने जो नियर वंस है, डियर वंस हैं, उनको हर्ट मत कीजिए। बोलने से पहले अपनी थिंकिंग प्रोसेस के ऊपर, थिंक थॉट्स के ऊपर वर्क कीजिए और पॉजिटिविटी ही दूसरों की लाइफ में लेके जाइए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुशियाँ बांटते रहिए। Bye, take care.